वाइफाई वर्सिस इथरनेट आप यह विदियो में आपकी सी कनफिजियों को दूर करेंगे कि लैन का क्या फाइदा है और वाइफाई का क्या फाइदा है वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कि तो उसको कर लीजिए क्य अच्छी वीडियो ले के आता रहता हूं असलाव नेकुम दोस्तों में नम हसान और आप देख रहे हैं डेली टिटोरियो आज कि इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत इंटरस्टिंग टॉपिक पर जो के है इथरनेट वर्सिस वाइपाई तो आम मैंसे बहुत से लोग ने घरों में या तो इस होगा या वाइपाई होगा तो बहुत से लोग आएडी को यूज कर रहे होंगे तोा कि किस वीडियो में बात करेंगे वाइपायर्लेस वह होता है वाइअ होता है wired तो actually क्यों होता है ethernet में जो कि है पुराने connection थे इसमें आपने अगर internet use करना है तो आप connection करते थे wires को use करता हुए अपने PC के साथ यानि कि आपके जो PCL की cable आ रही होती थी जो आपके पस device लगी होती थी उससे cable आती थी और वो आपके system में लगती थी जिसको हम कहते है ethernet तो वो एक port होती थी जिसके अंदर वो connect होती है तो जो वाइपाई है वो है wireless यानि कि आप कहीं पे भी बैटके internet वाइपाई के जरीए connect करके अपने modem से है तो आप internet use कर सकते हैं अब सबसे पहले बात कर लेते है security की इनमें से secure कौन सा है तो obviously जो secure है वो ethernet है उसकी वज़ाई ये कि ये cable connection होता है और ये cable जिस system के साथ connect होई होगी सिरफ वो ही जो है वो system internet use कर सकता है वो ही आपके network को connect कर सकता है और वो ही आपके network के पढ़िवी चीज़े इस्तमाल कर सकता है तो अगर आप को security concern है तो आप ethernet ही use करें और wifi जो है वो in the air है आप कहीं पे भी बैटके आप internet जो है वो use कर सकता है wifi के जो भी signal आते हैं वो आपके mode-n से आ रहे होता है आप इसके साथ connect करके तो आप internet use कर सकता है तो कोई भी person आपके wifi का password मुलूं करके आपके wifi के साथ connect हो सकता है तो उससे data breach बहुत ज्यादा हो सकता है तो अगर आपको data concern है तो आप land ही use करें अब बात करते है portability की अगर आप land use करते हैं तो उसका नुकसान और फाइदा क्या होता है नुकसान ये है कि अगर आपके पास laptop है या mobile devices है तो आप सारी उसके साथ connect नहीं कर सकते जो उसका फाइदा ये है वो ये कि आपका desktop में आप land cable connect कर सकते है और आपका desktop ये की position पर तो आपकी जो land है वो wired होगी और आपको अच्छी speed मिल सकती है अब देखते है जो Wi-Fi का फाइदा है वो क्या है Wi-Fi का फाइदा है कि आपका जो mobile है जो आपकी device है, laptop है, computer है कुछ भी आप उसको wirelessly कहीं पर भी बैठके connect कर सकते है तो क्या हो गया कि आप अगर घर की चछट पे यूज़ करना चाते है अबना mobile तो आप वहाँ पे बैठके use कर सकते है अगर आप laptop यूज़ करना चाते है वहाँ पे बैठके आप वहाँ पी use कर सकते है तो इस शाट कि आप चलते फिरते घुमते हुए आप कहीं पे भी अपना internet यूज़ कर सकते है Wi-Fi अगर आप यूज़ करते है तो अब बात करते है pac женщini के स्पीड ज्यादा है यह यह इधरनेट की स्पीड ज्यादा है यह यह प्रफाइगी तो मैं आपको बता दू के इधरनेट की स्पीड ज्यादा है मगर आजकर वाइपडेट हो रहा है मगर इंटरनेट वह ब्रफाइब क्त yol n identified आएंगे यूज़ कर रहे हैं और उन दोनों पर इंटरनेट भी यूज़ कर रहे हैं तो आप ने ये फुद नोट किया हुआ कि जिनके साथ लैंड केबल आपके किनेक्ट होती है इसके अंदर आपके पास स्पीड ज्यादा आती है और जिसके वाइफाई होता है उसकी स्पीड कामदी है क्योंकि उसमें हमें एक वायरलेस सिस्टम चाहिए होते है जो के हमारा मोडैन को वायरलेस बना दे यानि कि उससे वाइफाई सिगनल जनरेट करवा दे जबके इथरनेट केबल जो है वह बहुत ही चीप केबल है और वह आपको 100 रुपीज में किसी भी कंप्यूटर शॉ यह है क्योंकि हम टेकनोलजी में उपर जा रहे हैं तो यह बहुत से न्यू कोमेंट जो इस वीडियो को देख रहे होंगे अभी यही सोच रहोंगे हमारे पस लैप कंप्यूटर है तो हम उसके में लैंक केबल लगाके इथरनेट केबल लगाके इंटरनेट यूज कर अब आपका क्वेशन की होगा विच वाइफडर तो मैं आपको आपको अबीसली यही कहोंगा कि वाइफडर क्योंकि आप मल्टीब डिवाइसेज को मल्टीब लुकेशन पर बैठके मल्टीब पीबल ड़ने टास्क करने के लिए यूज कर सेकते हैं तो दोस्तों आज की व سبسکرائب کر لیں کیونکہ روز میں آپ کے لئے ایسی اچھی ویڈیوز لے گی آتا رہتا ہوں اور اگر آپ کا دل کرے کہ آپ دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیں انفارمیشن جیسے میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں تو آپ ضرور میری ویڈیوز کو اپنے فیس بک پہ شیئر کریں اور جیدنی سپیڈ میں ہمارا چینل گروہ کر رہا ہے تو انشاءاللہ ہم جلد ہی ایک بہت بڑا ٹارگیٹ اچھیل کریں گے ویڈیو دیکھنے کا شکریہ دعاوں میں یاد رکھیں اللہ حافظ اور ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ایک کمپنی ہے انفینکس تو وہ مجھے موبائل ریویو یونٹ ایک بھیجنے لگی ہے تو انقریب آپ کو ایک بجٹ فون کا جو ہے وہ کمپلیٹ ریویو آئے گا تو ویڈیو دیکھنے کا شکریہ اللہ حافظ